साथियो मैं अपने आपको बहुत उपयुक्त यहां नहीं है अनुवकर रहा हूँ क्योंकि संगीत जैसे गहन विशे का जानकार तो मैं बिल्कुल नहीं हूँ लेकिन सांस्कृतिक बहुत से मैं यह मैसूस करता हूँ कि संगीत एक साधना भी है और भावना भी है जो अव्यक्त को व्यक्त करदे वो शब्द है जो व्यक्त में उर्जा का चेतना का संचार करदे वो नाध है और जो चेतन में भाव और भावना भरदे उसे सुरुष्ट्री और सम्वेदना की परकाष्ट तक पहुंचा दे वो संगीत है आप निस्पुरूँ बैठे हो लेकिन संगीत का एक स्वार आपके आँखों से आँसु की धारा बहा देता है यह सामर्थ होता है लेकिन संगीत का स्वार आपको वैराग्य का बोध करा सकता है संगीत से आपमें विर्श भरता है संगीत मात्रुत्वों और मम्ता की अनुभूती करवा सकता है संगीत आपको राष्ट भक्ती और कर्तव्य बोध के सीखर पर पहुँचा सकता है हम सब सोभाईब्य साली हैं कि हमने संगीत की इस सामर्थ को इस शक्ती को लता दीदी के रूप में साक्षा देखा है हमें अपनी आखों से उनके दर्शन करने का सौभाईगी मिला है और मंगेश का परिवार पीडी दर पीडी ही इस यग्य में अपनी आहुती देता रहा है और मेरे के लिए तो यह अनुभाव और भी कहीं बढ़कर रहा है अभी कुछ सुर्खियां हरीज जी ने बता दी तिकिन मैं सोच रहा था कि दीदी से मेरा नाता कब से कितना पुराना तो दूर जाते जाते याद आ रहा था कि शाहिद चार साड़े चार दसक हुए होंगे सुधिर फड़केजी ने मुझे परिच्चे करवाया था और तब से लेकर के आज तक इस परिवार के साथ अपार्स ने अंगिनत कटना है मेरे जीवन का हिस्सा बन गई मेरे लिए लता दिदी सूर सामरागे के साथ साथ और जिसको कहते हूँ मिझे गर्वन भोता है वो मेरी बड़ी बहन थी पीडियों को प्रेम और भावना का उपहार देने वाली लता दिदी उनकी तरफ से एक बड़ी बहन जैसा अपार प्रेम मिला है मैं समझता हूँ इससे बड़ा जीवन का सोभाग्य क्या हो सकता है शायद भहुत दसकों के बाद ये पहला राखी का तेवार जब आएगा दिदी नहीं होगी सामान्य तोर पर किसी सम्मान समहरों में जाने का और जब अभी हरिज जी भी बता रहेते हैं कोई सन्मान ग्रहन करना अब मैं थोड़ा उन विशे में दूरी रहा हूँ मैं अपने आपको एड़्जस नहीं कर पाता हूँ लेकिन पुरसकार जब लता दिदी जैसी बड़ी बहन के नाम से हो तो यह मेरे लिए उनके अपनत्व और मंगेशकर परिवार का मुझ पर जो हक है उसके कारण मेरा यहाँ आना एक प्रकार दिदी मेरा दाइत्व बन जाता है और यह उस प्यार का प्रतीक है और जब आजिना जी का संदेश आया मैंने मेरे क्या कारकम है मैं कितना भीज़ी हूँ कुछ पोचा नहीं मैंने का भाया पहले हाँ कर दो मना करना मेरे लिए मुंकी नहीं नहीं कि मैं इस पुरसकार को कि सभी देश वाज़्चों के लिए समर्पित करता हूं जी तरह लता दिदी जन जन की थी उसी तरह उनके नाम से मुझे दिया गया है पुरसकार भी जन जन का है